दर्भंगा लुकसभा शुक्र में 13 माई को चौथे च्वरण में मत्तान होना है सभी दल के लेता अपनी उमिद्वार को काम्याबे दलाने के लिए अपने पूरी ताकत लगाये हुए है इसी कड़ी में दर्भंगा के अतिहासिक राज मैदान में 4 मई को प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी एंडियो मिद्वार गोपाल जी ठाकुर के पक्ष में चुनावी जनसभा को संभूदित करने आ रहे हैं मोदी के जनसभा को लेकर राज मैदान में भव्य पंडाल और मंच निर्मान का कारे अंतिम दौर में चल रहा है प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी 2.40 बच कर दर्भंगा हवाई अड़े पहुचेंगे तदा 2.45 बच कर हवाई अड़ा से रास मैदान इस्तित जनसभास्थल के लिए रवाना होंगे वही प्रधान मंत्री ने 2.45 मिनिट पर सभास्थल पहुचेंगे तदा सवा तीन बचे उनका सनभोदन होगा जिसके बाद प्रधान मंत्री जनसभास्थल से रवाना होंगे तदा दर्भंगा अएरपूर्ट पहुचेंगे तदा चार बजी हवाई अड़ा से कानपूर के लिए रवाना होंगे वही प्रधान मंत्री के सुरक्षा को लेकर व्यापक इंतजाम किये गए वही जनसभा के सफलता को लीकर भाजबा के नगर विधाय के संजे सरावगी खुदर राच मैदान में कैम्प कर एक एक चीज़ को बारे के से देख रहे हैं वही मीडिया से बात करते वी भाजबा के नगर संजे सरावगी ने तेजस्वी यादव की मोदी के चुनावी जनसभा को एम्स ने रिक्षन की तंच पर कहा कि मिथिला के विकास की दुश्मन है तेजस्वी जाधर क्या दुश्मनी थी उन्हें मिथिला से जुन हुने 17 महने तक एम्स को लटका दिया मिथिला की लोग आपको कभी माप नहीं करेंगे मिथ्ला के विकास के दुश्मन है तेजस्वी जाधर जी क्या दुश्मनी थी मिथिला को उन्हें क्यों उन्हें ऐसा किया 17 महने तक एम्स को रोटका दिया उन्हें नियमस क्या बंड़ा ताime कभी का रहते है जाएगा हय घाट कभी का रहते हिए दर जायेगा कभी किया दूस्मनी थी निफला के लोगों से इतनी उनको क्यों घिरना थे जो उन्होंने में 17 महिने तक रोडाट का के रखा भी निफला के लोग कभी भी बरदास्त नहीं करेंगे लेकिन तर्जस्वी जादब जी क्या कष्ट था यह कष्ट आपको कि मिथला स एक भी आपका MP नहीं जितके गया क्या क्यों घिरना करते हैं आप मिथला के लोगों से यह घिरना ठीक नहीं है यह इतनी जो है विकास के बिरोधी मिथला के परती एक सही नहीं है 17 महिने तक लटका दिए आप आप सब जानते हैं कि स्वास्त विभाप यहार सरकार का चौन रहा था अपने एक नेता के कहने पर चॉरु विधाय के कहने पर हायागार घुमा रहे ते सोभन घुमा रहे थे अम लोग परनाने के लिए तैयार थे उन्होंने कहा कि नहीं देड़ा आप अपने जमी मतलि इतना घिरना सही नहीं है और इस चुनाओं में इसका जव प्रदान मंत्री जी के मन में हिर्दय में मिथला बसता है और मिथला के लोगों के हिर्दय में प्रदान मंत्री बसते हैं भूतो न भविस्टती इतना सारा काम प्रदान मंत्री जी ने किया है हमारे दमाद हमारे पाहुन को 500 साल से ऐसे ये कॉंग्रेश राज़त मुलायम सिं के कारण वो ज्हुपड़ी में थे और अधर्णिय प्रधानमंतु जी ने हमारे पाहून को महल दीया वो प्रधानमंतु जी आ रहे हैं पांश करऊर लोगों को तो नहों हो भर दिया ही दिया देश के लेकिन लेकिन मितला के लोग सबसे ज़्यादा अलादित हैं। हमारे दमाद, हमारे पाहुन को उन्होंने महल नुमा मंदिर बनाया। वो प्रधानमंतुरी जे पहली बारा आरहे हैं। मितला के लोग भावनात्मक रूप से उनका स्वागत करने। प्रदान मंतुरी जी तो आप जानते हैं विश्व के सबसे बरे नेता है उनके साथ राजा गर्वंदन के सब इन नेता आ रहे हैं और बड़ी बेवस्था की गई है आम लोगों को कर तकलिफ थोड़ा भी नहीं होगा जड़ा भी नहीं होगी आम लोग आईए अपने लोग पियन नेता को सुनिये थोड़ी भी तकलिफ उनको नहीं होगी जह मैं हम लोगों उनको विस्वास दिलाना चाहते हैं